आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाऊ डाउनलोड नाओ Hello friends, मैं आप जो क्वेश्चेन उसे मैं बलाएगा कि sum of two numbers is 1280 if 3.5% of one number is equal to 4.5% of another number then find two numbers और यह हमारे पाइब सबसंस है चलो, तो देखो sum of two numbers कितना है 1280 है, तो हम मालेते हैं कि एक number x होगा, तो दूसरा number क्या होना चाहिए 1280 माइनस में x होना चाहिए तो दोनों का sum कितना है, कि यहीं आएगा अब हमारे question का नुसरा है, 3.5% of one number तो 3.5% इसका कर देते हैं तो 3.5% मतलब x का 3.5 divided by 100 यह हो गया, equal to 4.5% of this तो 4.5% मतलब 4.5 into 100 इन्टो अरे, divided by 100 into this बारस तो आज C माइनस में x अब इसी को सो solve करना है तो दोखो 100, 100 तो चला जाएगा इदर हमारे पास बचाएगा 3.5x is equal to यह 4.5 into में बारस वस्ती है उससे multiplication कर देंगा अंदर तो यह हो जाएगा मेरा 5, 7, 6, 0 और माइनस में 4.5x इसको इदर लेके आएगे तो प्लस में हो जाएगा तो 4.5 प्लस 3.5 कितना होता था? 8 हो जाता है तो 8x is equal to 5, 7, 6, 0 अब 5, 7, 6, 0 divided by 8 करेंगे हम तो हमारा x is equal to कितना जाएगा? 720 तो x की value हमारा 720 आ गया तो यहां से 280 में से 720 घटा देंगे तो यह हमारा पास कितना आजाएगा? 2nd नमबर कितना आजाएगा? यह हमारा आजाएगा 560 और यह हमारा कितना है? 720 तो हमारा नमबर क्या होगा? 720 और 560 तो 720 और 560 यह 3rd वाल अप्शन सही है I hope आपको सुझ में आगा, thank you Classics to 12 से लेके नीट IIT जेही मेंस और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज ही डाउनलूट करें डाउटने टाप यह वाट्साप कीचे अपने डाउट्स 8444 चार्स उपर